हेलो दोस्तो आपके अपने यूटूब चैनल साथ है ने टूजर में स्वागत है दोस्तो आज हम असीवर्ट प्रति मिनट से याडिक्टेशन देखेंगे अगर आपको याडिक्टेशन पसंद आए तो आप डिक्टेशन को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में बेल आइकन को भी प्रेस करना ना भूलें अगर आप इस वीडियो की पीडियाप पाना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रेप्ट बॉक्स में लिंक के दियु है आप उस लिंक पर जाकर पीडियाप राप्ट कर सकते हैं डिक्टेशन सुरू होगा पान सिकेंड बाद महोदय यह भी बिचार किया गया है की जो ब्यक्ति समाज में काम करता है चाहे आविस्कार का काम करे चाहे दूसरा कोई काम करे उसको उस काम में तब तक सफलता नहीं मिल सकती है जब तक की समाज का सहयोग या समाज ने जो परिसिरम किया है या कुछ आविस्कार किया है उसका उपियोग उसको प्राप्त ना हो उसका उपियोग वहना कर सके इसलिए जब भी कोई ब्यक्ति किसी वस्तु का आविस्कार करता है तो आविस्कार करने में ना केवल उसका अपना परिसरम रहता है लेकिन साथ ही साथ समाज ने जो काम किया होता है चाहे बिज्ञान के छेतर में या प्रद्योग के छेतर में या किसी यन छेतर में उस सब में भी वहला भानुवित होता है इसलिए जब हम किसी आविस्कार के अधिकार की रच्छा करना चाहते हैं तो उसके साथ साथ यह भी विचार हमारे दिमाग में आता है जिस व्यक्ति ने समाज की सहायता से आविश्कार किया है उस समाज को भी उसका फल अधिक से अधिक मिलना चाहिए माननी मंत्री जी ने भी कहा है कि पेटेंट ला इस सिद्धान्थ पर आधारित होना चाहिए मैं समझता हूँ कि पेटेंट ला के पीछे दो सिद्धान्थ निश्चिक हैं पहला सिद्धान्थ तो यह है कि जो ब्यक्ति परिस्रम करके धन लगाकर अपना दिमाद लगाकर कि किसी वस्त का आविश्कार करता है उसके तथा अपने परिवार के लोगों के अधिकारों की जहां रच्छा होनी चाहिए उसके साथ ही साथ जैसा मैंने अभी कहा है कोई ब्यक्ति समाज में ब्यर्थ में काम नहीं करता है वरन पिछले समाज के लोगों ने जो जो काम किये होते हैं चाहे विज्ञान के छेतर में या प्रद्योग की के छेतर में या किसी अन्य छेतर में और जिनके आधार पर वह कोई आविश्कार करता है उसको उसका प्रतिफल तो मिले लेकिन जो परिडाम हो उसका प्रतिफल समाज को भी मिलना चाहिए मंत्री महोदय ने कहा है कि जो यह सिद्धान्द है वह भी इस विद्यक के पीछे अस्थापित किया गया है और इस बात का ध्यान रखा गया है कि जहां हम किसी ब्यक्त के आविश्कार के जो अधिकार हैं चाहे धन के उपारजन का अधिकार हो या प्रतिफ्था प्राप्ट करने का अधिकार हो उसे प्रतिफ्था का और चाहे धन का दोनों का लाव ब्यक्ति विशेथ को कि युजत प्रतिफ्था तो है भ्रतिफ्था